So hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मौज मस्ती और पढ़ाई दोनों साथ साथ साइमल्टेनियसली चल रही होगी और हमारे जो भी अब तक के लेक्चर्स आए हैं वो आपने अच्छे से एंजॉय किए होंगे और उसी एंजॉयमेंट को और लर्निंग को आगे बढ़ाने के लिए आज मैं आप लोगों के लिए एक और पोएट्री लेकर के आया हूँ, The_Voice of The Rain, है ना। किसके बारे में बात करने वाले हैं हम लोग? The_Voice of The Rain के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, जिसे लिखने वाले हैं Walt Whitman. इन्होंने इस पोएट्री को लिखा है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि पोएट खड़ा है और बात कर रहा है, बरसात से, रेन से बात कर रहा है, और जो उससे सवाल पूछे जा रहे हैं, रेन जो है पूरी तरीके से खुल करके और अपने आप को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही है कि मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, मैं कैसी हूँ, मैं किस लिए हूँ। इन सारे सवालों का जवाब हमें रेन खुद जो है वो इस पोइट्री में देने वाली है। तो I hope ज़्यादा इसके बारे में बात नहीं करनी चाहिए, वरना फिर पोइट्री को एंजॉय नहीं कर पाएंगे। तो चलिए फिर पोइट्री को एंजॉय करना स्टार्ट करते हैं। Let's start our with the first stanza, ठीक है। The_Voice of The Rain, Walt Whitman. Art and who art thou, said I to soft falling shower. तो who art दो का मतलब ये है who are you, तुम कौन हो। ये किसने पूछा? ये कवि ने पूछा। सेड I, मैंने कहा, मैं कौन? कवि। तो यहाँ कवि उससे कह रहा है, रेन से कह रहा है कि तुम कौन हो। To the soft falling, soft falling यानी कि धीमे से या धीरे से गिरती हुई, है ना, धीरे से गिरती हुई जो शावर है, जो वर्षा है, या शावर को हम कह सकते हैं फुहार जो है, उससे पूछता है कि भाई तुम कौन हो। तो बरसात से यहां कवि क्या पूछ रहा है, तुम कौन हो। धीरे धीरे प्यार से, जो सॉफ्टली जो फॉल हो रही है, गिर रही है, फुहार या शावर जो है, उससे पूछता है। Which strange to tell, which जो कि बहुत अजीब है कहना या बहुत ही विचित्र है, मुश्किल है उसे बता पाना। Gave me an answer and here translated. तो मतलब जिसका कहना बहुत ही अजीब या विचित्र था, उसने मुझे एक जवाब दिया, यानी कि उस फुहार ने, उस शावर ने मुझे एक जवाब दिया। एज here translated, जैसा कि यहां पर ट्रांसलेट करके मैं बता रहा हूं, अनुवाद करके मैं बता रहा हूं। किस रूप में बता रहा हूं आपको? अनुवाद करके बता रहा हूं, दूसरी भाषा में अनुवाद किया गया है। तो वहां पर तो वो गिर रही थी पोएम।
पोएम नहीं सॉरी <laughs> बरसात। तो वर्षा वहाँ पे गिर रही थी, बरसात हो रही थी, उसको देख करके कवि उसके पास जाता है और कहता है कौन हो तुम, बताओ मुझे। तो उसने बड़े अजीब या विचित्र तरीके से मुझे बताया, लेकिन मैं यहाँ पर आप लोग अच्छे से समझ पाएँ इसलिए ट्रांसलेट करके बता रहा हूँ कि उसने यानी कि बरसात ने मुझे क्या बताया। ठीक है गाइस, ऐसा हो रहा है। तो आगे देखते हैं, I am a poem of earth, मैं क्या हूँ, अर्थ की एक पोएम हूँ। ठीक है, यहाँ पर मुझे बताना कि आपको कोई वो लग रहा है क्या, लिटरेरी डिवाइस कोई यूज हुआ है क्या? I am poem, I am the poem of earth, क्या लग रहा है यहाँ पे, क्या है, कोई कुछ यूज हुआ है क्या, कोई लिटरेरी डिवाइस? कमेंट करके बताओ। Said the voice of the rain, ऐसा वॉइस जो है उस रेन की, उस रेन की वॉइस ने ऐसा कहा, ऐसा बताया कि भाई मैं कौन हूँ, तो मैं इस पृथ्वी की कविता हूँ। कविता क्यों कह रही हो अपने आप को, या अपने आप को पोएम क्यों कह रही है बरसात? क्योंकि पोएम जो है बहुत ही मधुर होती है, सुनने में आनंद देने वाली होती है। व्यक्ति के किसी भी प्रकार के दुख हों, किसी भी प्रकार की परेशानियाँ हों, कुछ समय के लिए उनसे उसे छुटकारा दिला देती है। हम लोग भी तो यही करते हैं, परेशान हो जाते हैं चीज़ों से, कानों में ईयरफोन लगा के गाने सुनने बैठ जाते हैं, ऐसा ही होता है। तो यही चीज़ यहाँ पे वो कह रही है कि मैं यहाँ पर इन सारी चीज़ों को आनंद देने वाली हूँ, पृथ्वी को आनंदित करने वाली हूँ, इसलिए अपने आप को वो क्या कह रही है, I am the poem of earth. Said the voice of the rain, ऐसा उस बरसात की आवाज़ ने कहा। तो बरसात की आवाज़ को वैसे हम वॉइस नहीं कहते हैं, साउंड कहते हैं, लेकिन वो अपने आप को जीता जागता मान रही है बरसात यहाँ पे, तो हम उसे साउंड ना कह के वॉइस कह देंगे। ठीक है, जैसे मेरी साउंड नहीं सुन रहे हो आप, मेरी वॉइस सुन रहे हो, लेकिन अगर कोई वस्तु गिर गई तो उसके गिरने की वॉइस नहीं आएगी, उसके गिरने का साउंड आएगा। तो ये थोड़ा सा एक डिफरेंस होता है। ठीक है, एटर्नल, एटर्नल का मतलब होता है हमेशा रहने वाला, हमेशा ही, सदा ही, निरंतर, जिसको कभी भी, जिसका कभी नाश नहीं होगा, जो कभी समाप्त नहीं होगा, ऐसी चीज को एटर्नल कहा जाता है। I rise impalpable out of the land and the bottomless sea. तो मैं क्या करती हूं, मैं उठती हूं। राइज का मतलब क्या होता है, उठना। तो मैं उठती हूं, ये इम्पैल्पेबल जो जिसे छुआ नहीं जा सकता है, उस रूप में मैं उठती हूं। आउट ऑफ the land, कहां से उठती हूं, जमीन से उठती हूं, एंड बॉटमलेस सी, और ऐसे समुद्र से उठती हूं जिसकी गहराई नापी नहीं जा सकती, अनंत समुद्र जो है जिसका कोई तल ही नहीं है नीचे, ऐसे समुद्र से मैं उठती हूं और मुझे छुआ या देखा नहीं जा सकता है। कैसे उठती भाई? ये है समुद्र, या यहाँ पर ये लैंड है, लैंड के अंदर कहीं पानी भरा हुआ है, तो यहाँ से ये किस रूप में उठेगी? वाष्प के रूप में उठेगी। बोलो हाँ कि ना? सही है ना भाई? पानी जो है उसका वाष्पीकरण होता है ना, वाष्प के रूप में उड़ता है वो। तो अब बताओ क्या इस वाष्प को देखा जा सकता है क्या? दिखती है क्या ये वाष्प? तो ये वाष्प दिखाई नहीं देती, इसे छुआ नहीं जा सकता, इसे समझा नहीं जा सकता। तो इसको हम क्या कह देते हैं कि भाई ये इम्पैल्पेबल है, इसे छुआ नहीं जा सकता। पानी को आप छू सकते हो, वर्षा को आप छू सकते हो, लेकिन ये वाष्प जो है इसे आप छू नहीं सकते हो। तो एक वाष्प कहाँ से उठती है? जमीन से और समुद्र से। यहीं पे ऐसा कहा गया कि आई राइज, मैं उठती हूँ कहाँ से, मेरी शुरुआत कहाँ से, मेरा जन्म कहाँ से है? तो मेरा जन्म है पृथ्वी से, मेरा जन्म है समुद्र से। समुद्र से, पृथ्वी से मैं उठती हूँ वाष्प के रूप में, जिसे छुआ नहीं जा सकता है। अपवर्ड टू हेवन, और किधर की तरफ उठती हूँ मैं? ऊपर की तरफ उठती हूँ। और कहाँ जाती हूँ? हेवन, यानी कि स्वर्ग की ओर जाती हूँ। वेंस, जहाँ से, वेगली, अनिश्चित प्रकार से, फॉर्म्ड, रूप धारण करती हूँ, यानी कि अपना निर्माण करती हूँ। तो भैया ये ऊपर वाष्प गया, अब क्या होगा? बादल बनेंगे। क्या सारे बादल एक जैसे होते हैं क्या, या सबका रूप अलग-अलग होता है? बताओ मुझे, सारे बादल एक जैसे होते हैं, सारे बादलों का रूप अलग-अलग होता है? तो मैं ऊपर हेवन की तरफ जाती हूँ, जहाँ से मैं वेगली अनिश्चित प्रकार का रूप धारण करती हूँ, यानी कि अलग-अलग प्रकार के बादल के रूप में बन जाती हूँ। ठीक है, तो कहाँ से शुरू हुई? जमीन से वाष्प बन के ऊपर गई हेवन की तरफ, और वहाँ जाकर एक अनिश्चित आकृति या अनिश्चित रूप को उसने धारण कर लिया, और क्या बन गई? बादल बन गई, सुंदर सा बादल बन गई। ऑल टुगेदर चेंज्ड, और एकदम से बदल जाती हूँ। एंड येट द सेम, उसके बाद भी बिल्कुल वैसी ही रहती हूँ। ये बहुत प्यारी बात कही कि ऑल टुगेदर पूर्ण रूप से मैं बदल जाती हूँ, क्योंकि यहाँ पे कैसा होता है? पानी के रूप में, और अब कैसी हो गई? बादल के रूप में। ठीक है, तो यहाँ पर जल के रूप में है, यहाँ पर किसके रूप में है? बादल के रूप में है। तो पूरी तरीके से अपने आप को बदल दिया, लेकिन फिर भी सेम हूँ। बादलों में क्या होता है? पानी। यहाँ क्या है? पानी। तो पूरी तरह से बदल के भी पूरी तरह से सेम हूँ, यानी कि उसका रूप बदल गया है, रंग बदल गया है, आकृति बदल गई है, लेकिन है तो पानी ही, तो बदल के भी ना बदला, ऐसा ही हुआ ना। तो पानी से बादल बने, लेकिन बादल हैं, और वो उसमें क्या है? पानी पूर्ण रूप से विद्यमान है, वहाँ पे पानी आप देख सकते हो। आई डिसेंडेड टू लिव, और फिर वहाँ से मैं नीचे गिरती हूँ। डिसेंड का मतलब क्या होता है? एक्सेंट का मतलब चढ़ना, डिसेंड का मतलब वहाँ से नीचे आना, यानी कि बादल से मैं क्या होती हूँ? फिर से नीचे आती हूँ। ये भाई बादल यहाँ बना लेते हैं थोड़े से, ऐसे ही होता है क्या बादल? मेरी वैसे ड्राइंग बहुत ज़्यादा अच्छी है नहीं, मान लो ये सब बादल है, अलग-अलग रूप के, अलग-अलग आकृति के, हाँ, तो बादल हैं। टू लेव द ड्रॉट्स, ताकि मैं धो सकूं या मैं स्नान करा सकूं किसे, सूखे को, है ना। तो सूखा मतलब जैसे कि राजस्थान के अंदर बंजर जमीन कहीं पे पड़ी है या रेगिस्तान का इलाका है, तो वहां पे क्या है, पूरा सूखा पड़ा है, ड्रॉट पड़ा है, है ना। तो सूखे को नहलाने के लिए, यानी कि जो बिल्कुल बिना जल की जमीन है उसको स्नान कराने के लिए, उसको नहलाने के लिए। एटोमीज बिल्कुल सूक्ष्म कण के जो हैं, छोटी-छोटी चीजें, छोटे-छोटे जो कण हैं पृथ्वी पे, उन्हें धोने के लिए। Dust layer of the globe, और धूल से जो पूरी की पूरी ऊपर वाली परत है पृथ्वी की जो ढक गई है, उसे धोने के लिए, उसे साफ करने के लिए मैं बरसती हूं, मैं नीचे आती हूं, डिसेंड करती हूं। बोलो हाँ कि ना? ऐसा ही हो रहा है ना, dust layer of the globe. तो ये क्या करती है, ऊपर चली गई, बादल बन गए। बादल बनने के बाद में बरसात ने क्या किया कि धोने के लिए, सूखे को मिटाने के लिए, लोगों को जल मुहैया कराने के लिए, सूक्ष्म छोटे-छोटे जो डस्ट लेयर हैं, जो छोटे-छोटे कण हैं धूल के, जिसने पृथ्वी को, ग्लोब को पूरी चारों तरफ से ढक रखा है, उसे धोती है। And all that in them without me were seeds only. और ये जो जमीन दिखाई दे रही है ना, इस जमीन में बरसात के आने से पहले किसान ने क्या किया, अनाज उगाने के लिए बीज बो दिए। क्या बो दिए? बीज बो दिए। अब अगर इस पे बरसात ना आए तो ये बीज के बीज ही रह जाएंगे, और अगर इन बीजों में से पौधे निकलने हैं तो उसके लिए किसकी आवश्यकता है? जल की आवश्यकता है। जल कहां से मिलेगा? वर्षा से मिलेगा। तो यहां पे क्या कह रही है कि and all that in them without me were seeds only, कि मेरे बिना ये सारी जो चीजें हैं ये केवल बीज मात्र ही रह जाएंगी, बीज कभी अंकुरित नहीं हो पाएंगे, उनसे पेड़ या पौधे नहीं बन पाएंगे। लेटेंट, अनबॉर्न यानी कि अप्रकट या अनअंकुरित रह जाएंगे, अनबॉर्न यानी कि वो जिस प्रकार से एक पेड़ के या पौधे के रूप में पैदा हो सकते हैं या जनित हो सकते हैं, उनका जन्म हो सकता है, वो नहीं हो पाएगा। तो ऐसा यहां पर कौन कह रहा है? रेन कह रही है। एंड फॉर एवर, और हमेशा, बाय डे एंड नाइट, दिन और रात, I give back life to my own origin, कि दिन और रात मैं अपने आप को पुनः, I give back life to my own origin, यानी कि जिस जगह से मेरा जन्म हुआ है, जो मेरी जन्मस्थली है, उसे मैं जीवन देती रहती हूं बार बार, दिन रात। ठीक है, तो ये क्या कह रही है बरसात यहां पे कि भैया जल का वाष्पीकरण हुआ, वाष्पीकरण होकर के बादल बना, बादल बनके पुनः बादल ने क्या की, बरसात की, बरसात की और बरसात करके वापस यहाँ पर जल को इकट्ठा किया या यहाँ पर जल को वापस भरा ताकि यहाँ से पुनः ये उत्पन्न हो सके। इतनी सी बात है, ठीक है। तो इस लाइन में यही कहा गया है कि दिन और रात मैं उस जगह को पूर्ण करती रहती हूं जिस जगह से मेरा जन्म हुआ है, जिस जगह से मेरा आरंभ हुआ है, ताकि मैं पुनः जन्म लेकर के और वापस बरस सकूं, फिर वापस जन्म लूं, वापस बरसूं, फिर वापस बादल बने, वापस वर्षा हो, और इस प्रकार से पूरी पृथ्वी जो है उसके बीज अंकुरित होते रहें, पूरी पृथ्वी जो है उसका सूखा नष्ट हो जाए, यानी कि वहां पे कहीं सूखा ना पड़े पृथ्वी पे, और सूक्ष्म और डस्ट लेयर जो है, सूक्ष्म सूक्ष्म जो धूल की जो लेयर है उसे बार-बार धोती रहूं, ठीक है। तो बरसात क्या है, बार-बार होती रहे और ये सारी चीजें सुचारू रूप से चलती रहे। And forever day and night I give back life to my own origin and make pure and beautify it. और इसे बार-बार क्या करती रहूं, इसे बार-बार शुद्ध करती रहूं और इसे सुंदर बनाती रहूं। बरसात का जो पानी आता है वो कैसा होता है, चलो थोड़ा सा अलग तरीके से समझते हैं। एक नाला है, उस नाले में जो पानी है वो वाष्पीकरण से उड़ा, पानी कैसा था, गंदा सा, वाष्पीकरण उड़ के होके उड़ा, उसके बाद बादल बन गया, बादल से बरसात हुई। अब वो बरसात से, वर्षा से जो जल आएगा वो कैसा होगा, बिल्कुल साफ सुथरा, बिल्कुल प्योर होगा। और जो बरसात होती हुई दिखाई देगी या बरसात से जो जलाशय भरते हुए दिखाई देंगे, समुद्र में बरसात होती हुई दिखाई देगी, जमीन पे बरसात होती हुई दिखाई देगी, वो उस दृश्य को कैसा बनाएगी, ब्यूटीफाई, यानी उसे सुंदर बनाएगी और प्रकृति की को बढ़ाने का काम करेगी या पेड़ पौधों को बढ़ाने का, फलने फूलने का काम करेगी, जिससे पूरी पृथ्वी जो है वो बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छी दिखाई दे, ठीक है। तो ऐसा यहाँ पर रेन कह रही है। For song issuing from its birth place, गीत के लिए अथवा गीत गाने पक्ष वाले पक्षियों के लिए। देखो एक यहाँ पे एक अलग सा विचार है जो मेरा है। पपीहा जो होता है ना, पपीहा एक ऐसा पक्षी होता है जो केवल वर्षा का जल ही पीता है, अन्य कोई जल जमीन पे पड़ा हुआ जल नहीं पीता। बरसात होती है तभी पानी पीता है, ऐसा कहा जाता है। एक्चुअलिटी में ऐसा है नहीं, मुझे नहीं पता वास्तविकता क्या है, लेकिन पपीहे के लिए ऐसा कहा जाता है कि भाई वह केवल वर्षा का जल ही पीता है, ठीक है। तो इशुइंग, उसके लिए बाहर निकालना, from its birth place after fulfilment wandering, ताकि जो जितने भी गीत गाने वाले पक्षी हैं उन सब के लिए भी मैं जल का स्रोत बन सकूं। ठीक है, यहां तक की बात एक खत्म हो गई। Issuing from its birth place after fulfilment wandering, और चारों तरफ जब मैं बादल के रूप में भटक लेती हूँ, घूम लेती हूँ और घूम करके मेरा मन धाप जाता है, फुलफिलमेंट हो जाती है, तृप्त महसूस करती हूँ कि हाँ भाई बहुत भटक लिया आज। ठीक है, तो वेंडरिंग का मतलब यह है इधर उधर घूमना फिरना भटकना। तो बादल के रूप में मैं जब इधर उधर भटक लेती हूँ आफ्टर फुलफिलमेंट, फुलफिलमेंट के बाद फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस, अपने जन्म स्थान से निकल करके, तो इशूइंग, मैं बाहर निकल जाती हूँ। ठीक है, तो मैं पहले क्या है कि यहाँ पर तालाब या नदी में या समुद्र में पड़ी रहती हूँ, उसके बाद में बाहर निकलती हूँ, उसके बाद में मैं बादल बन जाती हूँ, बादल बन के जहां भी घूमना फिरना भटकना है ये सब पूरा कर लेती हूँ, और इसके बाद में वापस से जाकर के इसी जगह वापस अपने आप को शांत कर लेती हूँ। तो एक तरह से क्या है कि घर से निकले, घूम फिर के भटक भटका के वापस घर आ गए, यही चीज यहाँ पर हो रही है। रेक्ड और अनरेक्ड, किसी के द्वारा सुना गया अथवा नहीं सुना गया, यानी चाहे किसी ने मुझे सुना हो, चाहे मेरा घूमना सुना हो, चाहे नहीं सुना हो, ड्यूली विथ लव रिटर्न्स, यानी कि विधिवत रूप से, ड्यूली का मतलब होता है विधिवत रूप से मैं घूम फिर करके प्रेम पूर्वक वापस लौट आती हूं, लौटना। ठीक है, तो ये यहां पर हमारी कविता कहती है कि वापस से प्रेम पूर्वक मैं विधिवत तरीके से लौट आती हूं, यानी कि तालाब में से, कुएं में से, लैंड में से, समुद्र में से, एक घर मानती हूं मैं इन्हें अपना, इनसे बाहर निकलती हूँ, घूमती हूँ, फिरती हूँ, वंडर करती हूँ और वापस आ जाती हूँ प्रेम पूर्वक, वापस अपने घर लौट आती हूँ। तो ये हमारी गाइस कविता है। इस कविता को चाहे तो एक बार हम सारांश के रूप में फटाफट से देख सकते हैं, मुझे लगता है कि शायद देखना अच्छा रहेगा, है ना। तो कवि ने पूछा भाई तुम कौन हो, कोमलता से गिरते हुए शावर से, वर्षा से पूछा तुम कौन हो। अब ये बताना बहुत अजीब है, लेकिन फिर भी उस वर्षा ने मुझे उत्तर दिया और उसका अनुवाद करके मैं आपको बता रहा हूं कि मैं इस धरती की, पृथ्वी की कविता हूं। उस रेन की आवाज ने कहा, सदैव ही यहां रहने वाली, मैं यहां से इनपैल्पेबल कंडीशन में यानी कि बाष्प के रूप में उठती हूँ, लैंड से बाहर या फिर समुद्र से बाहर जाती हूँ, ऊपर की तरफ जाती हूँ हेवन की ओर, जहां अनिश्चित प्रकार के अलग-अलग आकार और प्रकार के मैं रूप धारण करती हूँ, पूरी तरह से अपने आप को बदल देती हूँ, फिर भी बिल्कुल वैसी ही रहती हूँ। बदल देती हूँ यानी बादल बना देती हूँ और वैसी ही रहती हूँ, मतलब बादलों में भी जल है और मूल जो स्रोत था वहां पे भी जल है, रहती तो जल के रूप में ही हूँ, पानी के रूप में रहती हूँ। नीचे की तरफ आती हूँ ताकि सूखी जो जमीन है उसे धो सकूं, जो धूल मिट्टी की जो लेयर जम गई है पृथ्वी पर उसे धो सकूं, और उसी के साथ साथ जो अप्रकट रूप में या जो अनबॉर्न जो सीड हैं, अगर मैं उन पर नहीं गिरी वर्षा के रूप में अगर मैं उन पर नहीं गिरी तो वो वैसे के वैसे ही रह जाएँगे, तो उन्हें मैं प्रस्फुटित या अंकुरित करने के लिए उन पर गिरती हूँ। और दिन और रात मैं अपने ओरिजिन यानी जहाँ से मेरा उत्पत्ति स्थान है, जहाँ से मेरा जन्म हुआ है, उसे ही जल वापस देती रहती हूँ और उस स्थान को और प्योर या शुद्ध और सुंदर बनाती हूँ, उस जलाशय वाले स्थान को भी और पृथ्वी को भी। गीत गाने वाले जो पक्षी हैं, पपिया आदि, उनके लिए भी पानी का करती हूँ। और अंत में क्या है कि जो मेरा घर है वहाँ से बाहर जाती हूँ, बादल बनती हूँ, घूमती हूँ फिरती हूँ, वापस वर्षा करती हूँ और वापस अपने ओरिजिनल स्रोत पे आ जाती हूँ। वो भी कैसे? विधिवत तरीके से और विथ लव, प्रेम पूर्वक वापस अपने जलाशय वाले स्थान पर लौट आती हूँ। ठीक है गाइस, तो ये हमारी कविता है। I hope आपको ये कविता बहुत अच्छी लगी होगी, है ना। मुझे तो मजा आया पढ़ करके, आप लोगों का पता नहीं। अगला हम जो इस पे टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो इस पोइट्री का सेंट्रल आइडिया देखने वाले हैं। सेंट्रल आइडिया यहाँ पे क्या कह रहा है? The voice of the rain is that both rain and poetry had a hold a significant position on the earth. तो वॉइस ऑफ रेन जो है, वर्षा की आवाज, ये दोनों ही हैं, रेन भी है और पोइट्री भी है, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखती है पृथ्वी पर। तो पृथ्वी पर क्या है, पोइट्री भी बहुत इंपॉर्टेंट है और रेन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों का अपना अपना महत्वपूर्ण स्थान है। The rain originates from bottom of the sea in the form of water vapours. Rain जो है, वर्षा जो है, ओरिजिनेट होती है यानी कि उत्पन्न होती है कहां से? समुद्र की तलहटी से, जो समुद्र है उनके तल से, बॉटम का मतलब हो गया तल से उत्पन्न होती है in the form of water vapours यानी कि जल वाष्प के रूप में। The the rise to the sky, उसके बाद में वो उड़ करके स्काई तक जाती है, राइज बढ़ती है। And from there they fall down on the earth, और फ्रॉम there यानी कि वहाँ से फिर वो वापस पृथ्वी पर गिरता है वो जल। फॉल डाउन का मतलब होता है गिरना, तो वहाँ से फिर से पृथ्वी पर जल गिरना प्रारंभ हो जाता है, शुरू हो जाता है। And help the life to exist and flourish, और सहायता करता है ताकि जीवन जो है, जीवन का अस्तित्व बना रहे। और फ्लोरिश का मतलब है जीवन जो है वो फले और फूले, ठीक है, ताकि जीवन फले फूले, उसको फ्लोरिश हो, समृद्धि हो, उन्नति हो, उसके लिए प्रयास करती है। सिमिलरली, बिल्कुल वैसे ही द पोएट्री, कविता जो है, originate from the heart of the poem, वो प्रारंभ होती है या शुरू होती है कहां से? कवि के हृदय से, कवि के दिल से। गोज टू डिफरेंट पीपल, अलग अलग लोगों के पास जाती है, यानी अलग अलग लोग उसे पढ़ते हैं। हु अप्रिशिएट, जो लोग उसकी प्रशंसा करते हैं, क्या करते हैं उसकी फिर प्रशंसा करते हैं, एंड क्रिटिसाइज, और उसकी समीक्षा करते हैं।
है ना। तो उसकी प्रशंसा करते हैं, उसकी समीक्षा करते हैं, बट इन द एंड, लेकिन अंत में, love comes for the poet from all the directions, प्यार भेजा जाता है हर उस कवि को सभी दिशाओं से, जितनी भी डायरेक्शंस हैं पूरे संसार भर से, हर जगह से, हर देश से, हर अलग-अलग देश से उसे प्रेम भेजा जाता है, प्यार भेजा जाता है कि आपने ये बहुत ही अच्छी कविता लिखी है। ठीक है गाइस, चलिए इसके आगे का देखते हैं ना। चलिए लिटरेरी डिवाइस। तो लिटरेरी डिवाइस जो है वापस वही अलंकार देखने वाले हैं, कौन-कौन से अलंकार यहाँ पे प्रयुक्त हुए हैं। पहला हुआ है पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन का मतलब क्या है भैया, बताया था लास्ट में हिंदी में भी, मानवीकरण अलंकार, जहां मानव के जो भी गुण इत्यादि हैं वो अमानव में दर्शाए जाएं। तो वॉइस लैंड टू रेन, यानी कि रेन की जो आवाज है उसे वॉइस कहना, साउंड ना कहना, यहां पर्सोनिफिकेशन हो गया है। मेटाफर, मेटाफर यानी कि जब कोई वैसा ना हो लेकिन उसे वैसा बताया जाए, ठीक है। तो यहां पर जब वो कहती है पोएट्री, रेन कहती है I am the poem of the earth, कि मैं इस अर्थ की कविता हूं। क्वेश्चन पूछा था, आंसर मिल गया। तो वो वहां पर क्या हुआ है, हमारा मेटाफर हुआ है, क्योंकि यहां पर ये भाई पोएम तो पोएम होती है, रेन तो रेन होती है, लेकिन उसने अपने आप को क्या कहा कि मैं कविता हूं, और कविता भी किसकी, इस पूरी पृथ्वी की, अर्थ की मैं आ, कविता हूं। जब वो ऐसा कहती है तो यहां पर हमारा मेटाफर हो जाता है, राइट गाइस। तो आई होप लेक्चर ये दोनों लिटरेरी डिवाइस जो महत्वपूर्ण यहाँ पे इस्तेमाल किए गए हैं आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। आ, थोड़ा सा एक काम कर दो प्लीज मेरे लिए, छोटा सा, ज़्यादा बड़ा नहीं, छोटा सा, केवल इस कविता की एक समरी लिख दो ना मेरे लिए, 80 वर्ड्स ओनली, ज़्यादा नहीं मांग रहा। 80 वर्ड्स में देखो इतना टाइम हो गया पढ़ाते हुए, आज तक आपको कभी परेशान नहीं किया मैंने। आज पता नहीं क्यों मेरा मन है कि, क्योंकि ये कविता मुझे बहुत अच्छी लगी और मैं आप लोगों के व्यूज़ जानना चाहता हूँ, तो एक समरी मात्र 80 वर्ड्स में। चलो आप एक काम करो, 50 टू 80 वर्ड्स कर दो, ठीक है, 50 टू 80 वर्ड्स। अगर कोई ज़्यादा लंबा नहीं लिखना चाहता कोई बात नहीं, 50 टू 80 वर्ड्स में इसकी एक समरी नीचे कमेंट बॉक्स में आप मेरे लिए लिख दीजिए और मुझे बहुत अच्छा लगेगा। थैंक यू वेरी मच और नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। Till that take care of yourself, I will see you soon, bye bye.